जब भी आप किसी से कहते होंगे कि आप BMS कर रहे हैं, आयरवेद की बढ़ाई कर रहे हैं आपके करिक्योलम में शल्य तंतर ग्यानी की सर्जिरी नाम का एक सब्जिक्ट भी है आपको भी सर्जिरी सिखाय जाती है, तो बहुत सारे लोग या तो शॉक्ट रह जाते होंगे या फिर आपसे बोलते होंगे कि आयरवेद उसे फर्बर प्रिपरेशन तक ही सीमित है आपके बोलते हैं तो यह नोशन कितने सही है तो अगर प्रिवेद ने भी सर्जिरी करी जाती है तो उसे रिलीव कितने लोगों को मिल रहा है क्या वो सर्जिरी सुसेट्फुल भी है या नहीं ऐसे बहुत सारे क्वेशन होंगे आपके दमाग में आज के वीडियो में हम इनी चीजों फोडिकोड करने बाले हैं तो हाइभेड से रिलीटेब कुछ बहुत ही सुसेट्फुल सर्जिरी के बारे में जो आज के ताम के पॉपलर भी है भुछ सारे लोगों को इनसे रिलीट रिला है So without further ado, let's just dive into the video So Ayurveda में Surgery आई कैसे? ये जानने के लिए हमें जानना पड़ेगा Flashback में और देखनी पड़ेगी Ayurveda से रिलेटेड सर्जुरी की हिस्टी था कि आपको बता चल सके कि Indians had discovered surgery a very very long time back चार सुष्रुट जन्हें father of surgery भी खाँ जाता है उनके बुक सुष्रुट समिता में बहुत सारे surgery के references देखने को मिलते हैं इस बुक में बहुत सारे surgical instruments, incision techniques, suturing bandaging techniques, fracture reduction and foreign body extraction के references होने के साथ साथ explanations की भी बात करी गई है और सुष्रो समिता के दोनों वॉल्यूम्स भी एंश के करिकुलम का पार्ट भी है तो ऐसा कहना कि आयरवेब इस रस्टेट टू थे होबर प्रेपरेशन इस अ वेरी वेरी रॉग शे तो शुष्रो समिता के दोनों वॉल्यूम्स भी बहुत सारी सर्जुरी के रेफरेंसेस हैं जब पुरानी टाइम में परफॉर्म करी गई थी उनको आप रीविव कर सकते हो दोनों वॉल्यूम में जाके देख सकते हो और अगर अभी की टाइम में बात करें तो BMS के बात जिन्हों ने पोस्ट राजुवेशन MS सर्जुरी करी है यानि कि शल्ले तंतर से अपनी पोस्ट राजुवेशन करी है थीज पीपल आर एंटाइटेद टो सर्जुरी यह तो रही हिस्ट्री की बाद कर राज के टाइम पर पर जाल लेते हैं, जो आइरवेधिक होस्पिटर्स में परप्रम के जाते हैं, इसाथ में पॉबलारिटी भी केंड कर रहे हैं, और इनसे बहुत सारे लोगों को रिलीव भी मिल रहा है, तो आएए हम उनके बारे में जा तो आप कही ना कही इस प्रोसेजर के बारे में आगे जाके जरूर सुनोंगे, इस प्रोसेजर को बेसिकली यूस किया जाता है, पाइस विस्टुला और फिशर के पेशिर को ट्रीट करने के, मिनिमुम 25 तो 30 मिनट की सर्जरी होती है, जादा पैनफुल नहीं होती है, और ये काफी अची बारो जाती है, तो ये एक प्रोसेजर ऐसा है जो सिफ साहर सूट्रा करके ही बहुत अच्छी इंकम जेनेरेटकर हैं, तो अगर आप राइयर वेवेट में आ जाता है और आपको सोजर में इंट्रेस्ट्ट तो छाहर सूट्रा सीखना आपके लिए एक बहत जाता है कि जो रख है यानि कि आपका ब्लॉड उसके दूशित होने से बहुत सारी प्रोमिनेंटली स्किन डिसॉर्ड बहुत सारे होते हैं तो उनको ठीट करने के लिए रख्तमूक्षिन किया जाता है रख्तमूक्षिन बेसिकली एक ब्लॉड लेटिंग थेरपी है इसमें प्रक्षान और सिरावेद नाम की दो टेक्नीक्स आती है जिन में नीडल्स का यूज किया जाता है जलौका वाचरन जीश थेरपी भी एक पार्थ है बेसिकली स्किन डिजीज जैसे कि सुर्याफिस, एक्जमा, अक्ने, अलुपेशिया, वेरिकोस बेज जैती प्रॉब्लमें रख्तमूक्षिन कें दूवनर्स यह एजी टेक्नीक है, टाइन कम लगता है, जादी पेइनफुल नहीं होती और इसके रिजल्स काफी जादे अच्छे रहते हैं यह एक टाइप के ठिरापिटिक हीड होती है, कुछ शलाकाय ली जाती है, जिनने हम heated rods भी बोल सकते हैं, गोल, silver, iron या copper के बनी हो सकती हैं, इनने डाइकली हीट करके अप्लाइ किया जाता है, इनने डाइकली हीट करके अप्लाइ किया जाता है, और यह प्रोसेजर इंस्ट अबने जाता है, इनने डाइकली ही यह एक आएकली ही आएयर्वेधा में हुई और वह भुषरी ही जल भी रही है, बहुत सारी वैध्याज ऐसे हैं महाराश्च्रा के साहँ किया है, जो सर्फ अग्नी कर्म की प्राक्रिस करके बहुत अच्छी इंकम जनुरेट करें हैं, भ और आपको ऐसा लगता है कि आपका सर्जरी में कोई स्कोप नहीं है और अगर आपको सर्जरी में आगे हो तो आप सर्जरी आगे जाके नहीं कर सकते हो तो ऐसा नहीं है अगर आपको सर्जरी में इंट्रेस्ट है और अगर आप अच्छे सर्जरी बनना चाहते हो तो स्कोप ह और अगर आपको एसी ही इंफिमेटर विडियो चाहिए मेरे चानल पे सो दू सुस्क्राइब मै चानल और अगर आपको कुछ भी क्वेरी है रिलेटे तो आयरवेदा और रिलेटे तो बेमस आपको क्वेरी इन दे कॉमें सेक्षिंट बबाई